Hi students, so this is the English speaking chart day one. पहले दिन का ये चार्ट आपको मैं समझा रहा हूँ, इसे ध्यान से समझेंगे आप। और हर तरीके के आपको सेंटेंस यहाँ दिए गए हैं और हर तरीके के सेंटेंस आपको फाइव फाइव टाइम्स स्पीकिंग करनी है, केवल पाँच बार बोलना है, ये ज़रूरी है, ना इससे ज़्यादा ना इससे कम, ठीक है। एंड यूज़ करना है एक्शन हर बार अलग टाइप का, ये याद रखेंगे, ठीक है। सो जूम करते हैं और सबसे पहले यहाँ शुरू करते हैं। I am ऐसा करिंग नाउ डेज, मैं आजकल ऐसा कर रहा हूँ। जैसे मैं खेल रहा हूँ तो I am playing nowadays, मैं आजकल सो रहा हूँ I am sleeping nowadays, मैं भाग रहा हूँ आजकल so I am running nowadays. इसके अलावा अगर हमें बोलना है कि मैं आजकल ऐसा नहीं कर रहा हूँ तो आप बोलेंगे I am not doing this. जैसे मैं सोच नहीं रहा हूँ, I am not thinking. मैं जा नहीं रहा हूँ, I am not going. मैं डांस नहीं कर रहा हूँ, I am not dancing. कभी कभी आप खुद से क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, तो उस तरीके के लिए आपको बोलना है एम आई डूइंग। ध्यान से समझिए, एम आई डूइंग, क्या मैं बोल रहा हूँ, एम आई स्पीकिंग, क्या मैं जा रहा हूँ, एम आई गोइंग, क्या मैं भाग रहा हूँ, एम आई रनिंग, ठीक है। सो ये आप करेंगे प्रैक्टिस। इसके बाद आता है he is doing nowadays, मतलब ये ऐसा कर रहा है आजकल। यही मतलब एक आदमी है जिसका आपको नाम नहीं पता है, ठीक है। वो सोच रहा है आजकल, he is thinking nowadays. वो बोल रहा है आजकल, so he is speaking nowadays. Next, अगर वो नहीं कर रहा तो आप बोलेंगे ही is not doing. जैसे मैं वो भाग नहीं रहा, ही is not running. वो जाग नहीं रहा, he is not getting up या अवकिंग, ठीक है, वेकिंग अप, कुछ भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट, अगर आपको क्वेश्चन पूछना है कि क्या वो ऐसा कर रहा है तो आप पूछेंगे is he doing. जैसे क्या वो सोच रहा है, is he thinking. क्या वो कपड़े धो रहा है, is he washing, right. Next, अब आपको अगर वो लड़की हुई तो क्या बोलना है, she is doing nowadays, कि वही वो लड़की आजकल ऐसा कर रही है। जैसे वो भाग रही है, she is running. वो खाना खा रही है, she is eating nowadays, ठीक है। और अगर वो नहीं कर रही है तो आप बोलेंगे she is not doing. जैसे वो फ़ोन यूज़ नहीं कर रही है, she is not using phone. वो लिख नहीं रही है, she is not writing. लेकिन अगर क्वेश्चन पूछना है कि क्या वो ऐसा कर रही है तो आप पूछेंगे is she doing. जैसे क्या वो बुक पढ़ रही है, is she reading book. क्या वो खेल रही है, is she playing, right. Next, अगर हम तुम्हारे बारे में बात करें क्योंकि क्या मतलब तुम सोच रहे हो या तुम आजकल ऐसा कर रहे हो, जैसे तुम आजकल बोल रहे हो, you are speaking nowadays.
तुम आजकल किवाड़ खोल रहे हो, you are opening the door nowadays. हर बार आपको एक नया एक्शन यूज़ करना है। जैसे तुम खाना खा रहे हो, you are eating food nowadays, ठीक है। अगर आप नहीं कर रहे हो तो कैसे बोलेंगे, you are not doing this. जैसे तुम माइक नहीं यूज़ कर रहे हो, you are not using mic. तुम कपड़े नहीं धो रहे हो, you are not washing clothes. अगर हमें क्वेश्चन पूछना है कि क्या तुम ऐसा कर रहे हो तो आप पूछेंगे आर यू डूइंग दिस। जैसे क्या तुम मार्कर यूज़ कर रहे हो, आर यू यूजिंग मार्कर। क्या तुम बैग ले जा रहे हो, are you carrying the bag, ठीक है, इजी है। नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं हमारी, we are doing this nowadays. जैसे हम आजकल English बोल रहे हैं, we are speaking English nowadays. हम आजकल सुबह जल्दी उठ रहे हैं, we are getting up early nowadays, ठीक है। और अगर हम नहीं कर रहे हैं तो हम बोलेंगे we are not doing this. जैसे हम बोल नहीं रहे हैं, वी आर नॉट स्पीकिंग। हम खेल नहीं रहे हैं, we are not playing, right. Next, अगर हमें क्वेश्चन पूछना हो कि क्या हम ऐसा कर रहे हैं तो हम बोलेंगे आर वी डूइंग दिस। क्या बोलेंगे, आर वी डूइंग दिस। जैसे क्या हम सोच रहे हैं, आर वी थिंकिंग। क्या हम बैठ रहे हैं, आर वी सिटिंग। सिंपल है। Next and the last, they are doing this. अगर बहुत सारे लोग हैं उनके बारे में हम यूज़ करेंगे दे आर, राइट। वो भाग रहे हैं, दे आर रनिंग। और अगर आजकल भाग रहे हैं तो they are running nowadays. वो चिप्स खा रहे हैं, दे आर ईटिंग चिप्स। अगर वो नहीं कर रहे हैं तो हम बोलेंगे दे आर नॉट डूइंग। जैसे वो English नहीं बोल रहे हैं, they are not speaking English. वो स्विच ऑफ नहीं कर रहे हैं फ़ोन को, they are not switching off the phone. अगर हमें पूछना है क्या वो ऐसा कर रहे हैं तो हम पूछेंगे आर दे डूइंग दिस। जैसे क्या वो तुम्हारा पेन यूज़ कर रहे हैं, are they using your pen. क्या वो लिख रहे हैं, आर दे राइटिंग, ठीक है। एंड नोट आपको पता चल गए हैं, ठीक है। हर बार आपको अलग अलग एक्शन यूज़ करके को बोलना है। और ये चार्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया गया है। So guys, this is the chart two and day one, ये भी आज ही आपको कवर करना है, ठीक है। सो आज की इस वाले चार्ट का सेंस है येस्टरडे के बारे में। ये पास्ट की बातें हैं कि मैं कल ऐसा कर रहा था, तुम ऐसा कर रहे थे, वो ऐसा कर रहे थे, ठीक है। ये भी सेम रूल है, हर तरीके का फाइव सेंटेंस बोलने हैं और हर बार अलग एक्शन बोलने का ट्राई करना है, ठीक है। सो, सबसे पहले जूम इन करते हैं और चलते हैं यहाँ पर। I was doing this yesterday, कल मैं ऐसा कर रहा था। जैसे कल मैं खेल रहा था, आई वाज प्लेइंग येस्टरडे। मैं सोच रहा था, आई वाज थिंकिंग येस्टरडे। मैं बोल रहा था, आई वाज स्पीकिंग येस्टरडे। अब खुद आप देखो कि मैंने थ्री सेंटेंसेस बोल दिए, तो I think doing a five sentences of each type, it's not a very difficult chance, okay, task, sorry. And अगर मैं नहीं कर रहा था तो मैं बोलूँगा आई वाज नॉट डूइंग. जैसे मैं बोल नहीं रहा था, आई वाज नॉट स्पीकिंग। मैं सोच नहीं रहा था, आई वाज नॉट थिंकिंग। अच्छा, एक बात और बता देता हूँ, आप सोच रहे होगे कि मैं क्यों रिपीट कर रहा हूँ अपने एक्शंस। वो इसलिए कर रहा हूँ ताकि ताकि आपको हर तरीके से एक ही चीज़ से समझ में आ जाए सब कुछ। मैं अगर हर बार यूज़ करूँगा तो फिर मैं उस हिसाब से प्रैक्टिस भी करूँगा। नेक्स्ट, मैं कपड़े धो रहा था, आई वो कपड़े नहीं धो रहा था, I was not washing the clothes. Next, अगर मुझे अपने आप से क्वेश्चन पूछना है, क्या मैं ऐसा कर रहा था, जैसे क्या मैं बोल रहा था, वाज आई स्पीकिंग। क्या मैं वीडियो बना रहा था, वाज आई मेकिंग वीडियो। क्या मैं ब्रश कर रहा था, वाज आई ब्रशिंग टीथ। ठीक है। नेक्स्ट, अगर हमें ये बोलना है कि वो लड़का ऐसा कर रहा था कल, तो हम बोलेंगे ही वाज डूइंग दिस, क्योंकि हमें उस लड़के का नाम नहीं पता। जैसे वो लड़का बुक पढ़ रहा था, he was reading book yesterday. वो पेज पलट रहा था, he was turning the pages. वो बुक फाड़ रहा था, he was tearing the book. अगर वो नहीं कर रहा था तो हम बोलेंगे he was not doing this. जैसे वो डिब्बा नहीं खोल रहा था, he was not opening the box. वो पेन यूज़ नहीं कर रहा था, he was not using pen. वो English नहीं बोल रहा था, he was not speaking English. Next, अगर हमें क्वेश्चन पूछना है क्या वो ऐसा कर रहा था, तो हम पूछेंगे वाज ही डूइंग दिस। जैसे क्या वो आपको पैसे दे रहा था, was he giving you money. क्या वो सब्जी खरीद रहा था, वाज ही बाइंग वेजिटेबल्स। क्या वो सब्जी काट रहा था, वाज ही कटिंग वेजिटेबल्स। अगर उसकी जगह लड़की हुई तो हम बोलेंगे she was doing this yesterday. She was doing this yesterday मतलब कल वो ऐसा कर रही थी। जैसे कल वो मेकअप कर रही थी, she was applying makeup yesterday. या वो कपड़े पहन रही थी, she was wearing clothes. या वो नहा रही थी, she was taking bath yesterday. ठीक है, अगर वो नहीं कर रही थी तो हम बोलेंगे she was not doing this. जैसे वो पेन यूज़ नहीं कर रही थी, she was not using pen. वो लिख नहीं रही थी, she was not writing. वो याद नहीं कर रही थी, she was not learning. ठीक है, और अगर हमें क्वेश्चन पूछना है क्या वो ऐसा कर रही थी, तो हम पूछेंगे वाज she doing this. जैसे क्या वो भाग रही थी, वाज she running. क्या वो कार धो रही थी, वॉशिंग वॉशिंग द कार. और वॉश she से ही मुझे वॉशिंग द कार हो गया मुझसे, एक्चुअली दोनों सेम प्रोनाउंस हो रहे थे। नेक्स्ट, क्या वो कार चला रही थी, was she driving the car. ठीक है, नेक्स्ट, अगर हमें पढ़ना है कि भाई तुम ऐसा कर रहे थे कल, जैसे तुम English बोल रहे थे कल, you were speaking English yesterday. तुम सोच रहे थे कल, you are you were thinking yesterday. तुम मोबाइल यूज़ कर रहे थे कल, so you were using mobile yesterday. So अगर तुम नहीं कर रहे थे तो कैसे बोलोगे, you were not doing this. जैसे तुम मोबाइल नहीं तोड़ रहे थे, you were not breaking the mobile. तुम भाग नहीं रहे थे, you were not running. तुम कपड़े नहीं धो रहे थे, you were not washing the clothes. अगर हमें क्वेश्चन पूछना है क्या तुम ऐसा कर रहे थे, तो हम पूछेंगे वर यू डूइंग दिस. जैसे क्या तुम लिख रहे थे, वर यू राइटिंग.
क्या तुम पढ़ रहे थे? Were you reading? क्या तुम बुक फाड़ रहे थे? Were you tearing the book, right? अगर उसकी जगह हम लोग हों, हमें बोलना है कि भाई हम ऐसा कर रहे थे, जैसे हम English बोल रहे थे, we were speaking English yesterday. कल हम भाग रहे थे, we were running yesterday. कल हम टिकट बुक कर रहे थे, we were booking the tickets yesterday, right? अगर हमें बोलना है हम ऐसा नहीं कर रहे थे तो हम बोलेंगे we were not doing this yesterday, ठीक है। जैसे हम जूम नहीं कर रहे थे, we are not zooming yesterday. हम लोग भाग नहीं रहे थे, we were not running. हम पैसा नहीं चुरा रहे थे, we were not stealing money, ठीक है। और अगर हमें क्वेश्चन पूछना है क्या हम ऐसा कर रहे थे, तो हम पूछेंगे were we doing this, were we doing this. जैसे क्या हम फ़ोन यूज़ कर रहे थे, वर वी यूजिंग फ़ोन. क्या हम कपड़े धो रहे थे, were we washing the clothes. क्या हम स्वेटर बुन रहे थे, were we weaving the sweater, ठीक है। नेक्स्ट, अगर हमें बोलना है कि भाई वो लोग ऐसा कर रहे थे कल, जैसे वो लोग पार्टी में डांस कर रहे थे, they were dancing in the party yesterday, right. वो लोग फ़ोन यूज़ कर रहे थे, they were using phone yesterday. वो बाल काट रहे थे, they were cutting the hair yesterday. अगर वो लोग नहीं कर रहे थे तो हम बोलेंगे they were not doing this. जैसे वो मैसेज टाइप नहीं कर रहे थे, they were not typing message. वो खेल नहीं रहे थे, they were not playing. वो लिख नहीं रहे थे, they were not writing, ठीक है। नेक्स्ट, अगर हमें क्वेश्चन पूछना है क्या वो ऐसा कर रहे थे, तो हम पूछेंगे वर दे डूइंग दिस. जैसे क्या वो गेट खोल रहे थे, were they opening the door. क्या वो पॉलिश कर रहे थे, वर दे डूइंग पॉलिश या दे वर दे पॉलिशिंग। या क्या वो ब्रश कर रहे थे, were they brushing, right. So इस तरीके से ये चार्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे दोनों ही, आप इन दोनों चार्ट्स को डाउनलोड कर लो। हालांकि मैंने बस आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझाया है, बट आपका मेन फोकस होना चाहिए स्पीकिंग पर, तो आपको फाइव टाइप के सेंटेंसेस बोलने हैं हर बार, अलग अलग एक्शंस यूज़ कर लेना तो बेटर रहेगा। नहीं हो पाए तो ऐसा नहीं करना कि छोड़ देना, तो चाहे सेम यूज़ करना, बट ये सारी चीज़ें आपको बोलनी ज़रूरी है। I hope आपको ये नोट समझ में आ गए हों। इसके अलावा मैं एक लाइव सेशन भी कर दूंगा ताकि आपको ये ये सब चीज़ें क्लियर हो जाएं। Thank you so much.